हेलो गाइज, मैं हूं अभिषेक और भाई ये है मेरे पास गाइज कीचड़ वाला गंदा पानी। और भाई अगर मैं इसको साफ़ करने की बात करूं कि भाई हमें इसको साफ़ करना है, तो हमारे दिमाग में आइडिया आता है कि हाँ हम इसको आरओ वगैरह या प्योरीफायर जो आते हैं उससे साफ़ कर सकते हैं। लेकिन गाइज आज की इस वीडियो के अंदर मैं इस पानी को बिना प्योरीफायर के, मतलब कि desi jugaad से इसको साफ़ करके दिखाने वाला हूं। और आप भी इस पानी को desi jugaad से साफ़ कर सकते हैं अपने घर पर। बस आप वीडियो में ऐसे ही लास्ट तक बने रहिए। और अभी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल कलर का बटन आप लोग देख रहे हैं उसको जल्दी से जाके दबा दीजिए और नीचे लाइक का बटन उसको भी दबा दीजिए। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो गाइस पानी को साफ़ करने के लिए यहाँ पर मुझे एक खाली गिलास की और एक इस तरह की नैपकिन की, जो आप, आप लोगों ने शादी वगैरह में देखा होगा प्लेट के अंदर लगा होता है, ये वाला नैपकिन, इसकी ज़रूरत है। और भाई सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो गंदा पानी है इसको थोड़ा ऊंचाई पे रख देंगे। तो यहाँ पर मैं इसको ईंट के ऊपर इस तरह से रख देता हूँ। और भाई अब मैं ये जो नैपकिन आप लोग देख रहे हैं इसको इस तरह से लंबा फोल्ड कर देता हूँ, कुछ इस तरह से। और बस अब हमें इसका क्या करना है, जो इसका आधे से ज़्यादा हिस्सा है वो हम इस गंदे पानी के अंदर डाल देते हैं और बाकी का हिस्सा इसको हम नीचे की तरफ डाउन कर देते हैं इसमें। तो गाइज़ अभी देखना थोड़ी देर में यहाँ पे पानी जो प्योरीफायर होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। और गाइज़ जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा पानी purify होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे से देखिए tissue paper से नीचे बूंद टपक रही है पानी की। और गाइज़ ये जो बूंदें हैं वो एकदम पानी प्योरीफायर पानी है, एकदम साफ़ पानी है। अब इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं जब तक ये पानी साफ़ हो जाएगा। और गाइज़ अभी भी हमारा जो पानी है देखिए purify हो रहा है। और यहाँ पर गाइज़ जो हमारा पानी है वो लगभग देखिए इतना purify हो चुका है। और इस पानी को purify होने में लगभग 10 मिनट लगी होगी, क्योंकि गाइज़ इसमें ये जो प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो है, क्योंकि इसमें जो tissue paper से है ना बूंद बूंद में पानी टपकता है और प्योरीफायर होता है। लेकिन हाँ एक बात ज़रूर है कि जो इतना पानी भी purify हुआ है 10 मिनट के अंदर वो एकदम साफ़ हो चुका है। ये देखिए अगर मैं इसको ज़्यादा टाइम और देता तो ये पूरा साफ़ इसको कर देता। बस इसमें यही दिक्कत है कि भाई टाइम ज़्यादा लगता है इसको साफ़ होने में, लेकिन जो प्रोसेस है वो भी एकदम बढ़िया है, पानी को एकदम चकाचक साफ़ कर देता है। आप भी इसको अपने घर पर ट्राई करके ज़रूर से देख सकते हैं। ये काफ़ी सिंपल प्रोसेस है।
और इको फ्रेंडली भी है, जैसे कि आप लोग इसमें देख सकते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो में कुछ नया चीज़ सीखने को मिली हो और कुछ नया चीज़ देखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और आप अभी हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया करते हुए, तब तक के लिए बाय बाय।